नमस्कार, न्यूज़ 18 के सभी दर्शकों को जो इस वक्त न्यूज़ 18 बिहार झारखंड के फेसबुक लाइव पर हैं और एक साथ पूरी दुनिया इस लाइव को देख रही है। मेरी दूसरी स्क्रीन पर जो है उनका परिचय बताने से पहले कई जगह उन्हें देखा होगा आपने, बार बार सुना होगा। खान सर है हमारे साथ। और सबसे बड़ी बात की देखिए, अभी भी कई लोग हैं जो हमें मैसेज कर रहे हैं कि अभी तक फेसबुक लाइव शुरू क्यों नहीं हुआ। लोग सात बजे से बैठे हैं ताकि खान सर को सुन पाए कोरोना को लेकर और उनके विचार क्या है, खासकर साइंटिफिक तरीके से सुनना चाहते हैं खान सर को। बीमारी कहाँ से आई, कैसे हो गई, अब पीड़ित हम हैं, ठीक कैसे होंगे, कोरोना कब जाए जाएगा, और जो अभी सिचुएशन बेस्ड जो दवाइयां चल रही हैं उन पर भी अभी आ, अभी हम लोगों ने सीजन बेस्ड दवाइयां चलानी शुरू कर दी हैं। सभी चीजों पर बात हुआ। खान सर, चर्चा तो ये हो रही है कि बिहार में लॉकडाउन हो जाए, आप मानते हैं कि प्रॉपर लॉकडाउन ही अब इसका एक विकल्प है इस लिंक को तोड़ने के लिए?
सर हम मानते कि आप तो लगने ही वाला, आपको एक से दो दिन के अंदर आपको न्यूज आ जाएगा, लगभग लगभग कंफर्म है लग जाएगा। और ये जरूरी भी है क्योंकि आप खुद सोच के देखिए कि जब भारत में पहला लॉकडाउन था लगा था तो उस वक्त भारत में महज बीस हजार मरीज थे कोरोना के, और आज चार लाख से ऊपर हैं, और लॉकडाउन न लगाना तो इससे यही बताता है या तो हम उस समय बेवकूफ बने जा रहे थे या तो लोग अब अब हमें बेवकूफ बना रहे हैं। दोनों बातें एक साथ नहीं सही हो सकती है। अभी फिलहाल 10 से 15 दिन का एक शॉर्ट लॉकडाउन बहुत जरूरी है क्योंकि सबको पता है कि 15 से 20 मई तक कोरोना अपना विकराल रूप ले लेगा।
बिल्कुल, और कोरोना के विकराल रूप लेने से पहले एक एहतियात जरूरी है जैसा कि आपने कहा, लेकिन हम उसकी बात करेंगे, उस मर्ज की बात करेंगे जिसकी तलाश हमें है। लोग समझ नहीं पा रहे हैं, वैक्सीन लेने में अभी भी पूछते हैं कहाँ कौन वाला बेहतर होगा, कौन वाला बढ़िया है, तो खान सर इसे आप समझा पाएंगे?
सर देखिए, सबसे पहले तो हम बताते हैं कि ये किसी की शादी नहीं हो रही है कि आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि कौन बेहतर है आपके लिए कौन नहीं, आपको जो गवर्नमेंट देगी वो लेना ही पड़ेगा। और रही बात वैक्सीन की, तो सारी वैक्सीन भारत के पास तीन ही अवेलेबल है, वो भी तो एक तारीख से स्पुतनिक अवेलेबल हुई, कोविशील्ड, कोवैक्सीन और स्पुतनिक।
हम्म।
मोस्ट प्रोबेबली आपको चांस है कि ज्यादातर आपको कोविशील्ड ही वैक्सीन लगाई जाएगी। सारे वैक्सीन पावर है, बट बशर्ते अंतर किस बात का है, देखिए स्पुतनिक जितनी क्षमता आपको 21 दिन में दे देती है, भारत में बना हुआ कोवैक्सीन वही ताकत आपको 28 दिन में देगी।
हम्म हम्म
और जो आपको कोविशील्ड जिसका बहुत बड़े मात्रा में आधार पूनावाला की कंपनी बना रही है, उसको अगर आप चाहते हैं कि उतनी ही क्षमता, उतनी ही इम्यूनी हम इम्यूनिटी हमें मिले, तो आपको उसके लिए बावन से छप्पन दिन, मतलब बयालीस से छप्पन दिन का वेट करना पड़ेगा।
बिल्कुल। हाँ हाँ।
तो बात बराबर ही है, बस थोड़ा सा है कि टाइम ज्यादा लगेगा।
हाँ।
जैसे लकड़ी पे खाना बनाएंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा, फिर गैस पे बना देंगे तो थोड़ा और टाइम लगेगा, ओवन में बनाएंगे तो तुरंत हो जाएगा। बस ये बनेगा तो खाना ही बनेगा ना।
हम्म हम्म। लोग एक चीज और समझना चाहते हैं आपसे, ये कैसे है? लोग कह रहे हैं कि मास्क, एक मास्क छोड़ दीजिए, दो मास्क पहनना शुरू किया, छह लेयर के बदले अब नौ लेयर पहनना शुरू कर दिया, तो इसे कैसे आप समझा पाएंगे कि अगर कोई सामने व्यक्ति है तो छह लेयर पार कर कोरोना की ताकत है क्या जो घुस जाएगा हमारे मुंह में?
देखिए अभी क्या है, ये ये गाइडलाइन क्यों आई है, क्योंकि इतना मास स्प्रेड हो चुका है कोरोना ना कि अब आपको हर दूसरे आदमी से बच के रहना पड़ेगा। पहले ये सिंगल मास्क की बात इसलिए की गई थी, कोरोना थोड़े थोड़े जगहों पे था, अभी इतना तेजी से स्प्रेड हो रहा है ना कि आपको ज्यादा बचने के लिए किया जा रहा है। हालांकि फेस शील्ड भी ज्यादा रहता है अगर आप एक सिंगल मास्क यूज करते हैं और अगर आप फेस शील्ड यूज कर लेते हैं तो ये भी ज्यादा तक ठीक लगता है, क्योंकि ये अगर हम फेस शील्ड लगा लेते हैं तो थोड़ा मतलब आगे से कोई कितना भी आता है तो इसमें गैप नहीं रहते फेस शील्ड में, तो ये भी एक सुरक्षित आइडिया है यहाँ पे।
जी। हाँ। हाँ।
लेकिन सबसे जरूरी चीज समझने की क्या है कि अभी आपको जो करना है बीस, पंद्रह से बीस मई तक कीजिए।
हम्म
रीजन समझिए, जब गर्मी के दिनों में सूरज निकलता है ना तो वो सूरज जब पीक पर पहुंचता है, तो जब सूरज चढ़ रहा होता है तो उसमें बहुत गर्मी रहती है, लेकिन वही दो बजे के बाद जब ढलने रहता है तो वो सूरज में रोशनी रहती है, वो गर्मी वो जलन नहीं रहती है। बट वही सा वही होता है कोरोना के साथ, जब ये पीक पकड़ रहा होता है ना तो बहुत पावरफुल रहता है, बहुत हाईली पावरफुल रहता है, और जब ये पीक से डाउन होता है ना तो आप ये मत देखिए कि मरीजों की संख्या डाउन हो रही है, वो कोरोना की ताकत भी डाउन होती रहती है।
हम्म हम्म हम्म
तो अगर हम पीक में पकड़ा गए, इधर पकड़ा गए तो फिर समझिए कि बहुत दुर्दशा होने वाला है, और डाउन के वक्त में पकड़े जाएंगे तो फिर हमारे मतलब क्या बताएं कि बहुत जल्दी आराम हो जाएंगे।
जी। हम्म।
आप खुद समझिए कि भारत में सितंबर में पीक आया था, पिछला जो 2020 वाला था, संतानवे हजार आठ सौ के लगभग केस आए थे, और बिहार में देखिए आपको सितंबर अक्टूबर में चुनाव हो रहा था, तो क्या उसमें कोरोना नहीं फैला?
ठीक है।
अगर फैला रहता तो इसी तरह हाहाकार भी मचा रहता। लोगों को लगा कि नहीं चुनाव, बात यह है कि उस समय जो बिहार इलेक्शन था वो कोरोना के डाउन फॉरवर्ड पोजीशन पे आया था, वो उतना घातक नहीं है, और जो बंगाल इलेक्शन है ये एकदम फॉरवर्ड पोजीशन पे पकड़ा गया है,
बिल्कुल। तो एक बड़ा कारण आप इलेक्शन को मान, ये बड़ा आप कारण मानते हैं कि इलेक्शन एक बड़ा कारण है?
इसलिए ये ज्यादा खतरनाक है। हाँ, सर आपको बता देते हैं, गवर्नमेंट को नवंबर दिसंबर में ही आगाज कर दिया गया था कि ये सेकेंड वेव आएगा, बहुत घातक आएगा, लेकिन गवर्नमेंट के पास क्या था कि इलेक्शन कमीशन को पांच पांच राज्यों के चुनाव कराने थे। अब हम लॉकडाउन के बीच में चुनाव कराएंगे तो फजीहत होगा, उससे अच्छा क्या करते हैं, चुनाव करा देते हैं, लॉकडाउन भी नहीं रखते हैं।
हम्म
अब गवर्नमेंट लॉकडाउन खत्म हो गया, ये चुनाव खत्म हो गया, उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव में भी मतगणना कंप्लीट है लगभग, तो अभी क्या है कि गवर्नमेंट अब एक से दो दिन में एक्शन ले लेगी।
हम्म हम्म
ये चुनाव आयोग ने बहुत गलत डिसीजन लिया, इतिहास याद रखेगा इस इस घटना को हमेशा।
हाँ। ए, खान सर एक बात और भी है, लोग अब पूछना लोगों ने शुरू कर दिया है कि जो ऑक्सीजन अस्पताल बनाने के लिए, सिलेंडर की व्यवस्था करने के लिए या खुद से उत्पादन करने के लिए जो बातें कह रहे हैं, उसमें क्या सच्चाई है? कितनी ये दूर की कौड़ी है और कितना आसान है कि डॉ-, सरकार ने कहा और कल तक वो पूरी सिलेंडर तैयार है, अब यहीं से उत्पादन करेंगे, आसान है क्या इतना?
सर बहुत आसान है, लेकिन हम लोग जगे कब? अब बताइए, हम लगभग 10-15 दिन पहले के वीडियोस में हमने बोला था कि इंडस्ट्रियल उसको हटा यूटिलाइज करना चाहिए, नाइट्रोजन प्लांट को ऑक्सीजन प्लांट में कन्वर्ट करना चाहिए। बहुत सिंपल होता है, जो नाइट्रोजन गैस बनती है ना वो ऑक्सीजन को छोड़ देती है। तो हम ये थोड़ी कह रहे हैं कि आप नाइट्रोजन मत बनाइए, जो ऑक्सीजन छोड़ रहे हैं उसको वहां रोक लीजिए और उसका यूज कीजिए।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म,
अभी क्या है कि गवर्नमेंट, हमारे पास ऑक्सीजन की कमी नहीं है, हम आपको पहले भी बताते हैं, हमारे पास ट्रांसपोर्टेशन और उसको किस तरह से यूटिलाइज किया जाए इसका कोई सिस्टम ही नहीं है। जो ट्रेन चल रही है ना ऑक्सीजन एक्सप्रेस, वो ट्रेनें लेट चल रही हैं, दिख तो रही है ट्रेन चल रही है।
हम्म, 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 हम्म।
क्या आप बता सकते हैं कि वो उड़ीसा के राउरकेला से 24 घंटा के अंदर दिल्ली पहुंच जाएगी? नहीं, 35 घंटा में दिल्ली पहुंच रही है।
ये, ये सटीक बात है, एकदम सटीक बात है।
तो आप आप क्या करेंगे भाई ट्रेन चला के फिर उस तरह तो आप तो कहेंगे राउरकेला से आप ट्रक को अगर ग्रीन कॉरिडोर लेके आते हैं, ग्रीन कॉरिडोर मतलब होता है कि पुलिस साथ साथ चलती है, आगे कोई रेड सिग्नल हो या ट्रैफिक जाम हो पुलिस निकाल देती है, उसको केवल और केवल ग्रीन मिलता है।
हाँ। हम्म।
तो उड़ीसा के राउरकेला से आप क्या कर सकते हैं, दिल्ली में 24 घंटा में आप ग्रीन कॉरिडोर बना के ला सकते हैं, और ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेन से ला रहे हैं तो 33 घंटा लग रहा है।
हाँ। हम्म। बिल्कुल।
तो ये थोड़ी थोड़ी मिसमैनेजमेंट हो रही है।
हम्म, हम्म। लो, लोग समझना चाहते हैं कि कोरोना के बारे में जो डॉक्टर समझा रहे हैं, मेडिकल साइंस समझा रहा है, उसके इतर भी समझने के लिए क्या चीजें हैं, कैसे वो असर कर रहा है किसी एक व्यक्ति से।
हम्म।
तो ये डायग्राम जो आपने पीछे बोर्ड लगा रखा, क्या ये हम समझ पाएंगे आसानी से कि कैसे हमारे अंदर असर कर रहा है? क्योंकि इस मौसम में हमने सर्दी खांसी बुखार तो देखा, उसे झोला झेला, अक्सर झेला, लेकिन 2020 के बाद अपनी ही खांसी से और सर्दी से और छींक से डर लगता है।
देखिए सबसे ज्यादा जरूरी इसमें है ना कि हमारे पास छठवां दिन, पांचवा और छठवां दिन समझिए कि एक तरह से है, जब हम लोग पंजा लड़ाते थे बचपन में ना, तो आप देखते होंगे कि अगर हमारा हाथ टेढ़ा हो गया ना भाई, हमारे पास कितना भी ताकत है वो पटक देता था इंसान। तो पांचवा और छठवां दिन जो है ना वो हमारा पंजा का उसको सीधा रखना है।
बिल्कुल।
जैसे हम आज एक तारीख को कोई इंसान इफेक्टेड हुआ तो अगले पांच दिन में ना उसको कुछ पता ही नहीं चलेगा कि हमें कोरोना है या नहीं है, और ये पांच पीरियड इंक्यूबेशन पीरियड होता है, इस दौरान वो दूसरे को भी इन्फेक्टेड नहीं करेगा। तो ये जो पांच दिन है ना, ये कोई पता ही नहीं कर सकता है कि ये इन्फेक्टेड है या नहीं है, उससे डरने की बात नहीं है। लेकिन लोग क्या कर रहे हैं कि जब उन्हें बुखार आ रहा है तो वो इग्नोर कर रहा है।
हम्म, हम्म।
जिस दिन आपको पहला बुखार आया उस दिन से काउंटिंग चालू कीजिए, किस दिन आपको बुखार आया।
हम्म।
अगर कंटिन्यू पांच दिन तक लक्षण दिख रहा है कंटिन्यू, तो आपको आरटीपीसीआर पॉजिटिव है कि निगेटिव है, क्या है क्या नहीं, आपको लक्षण दिख गया ना, यहाँ तो जांच नहीं हो रही है।
हम्म।
कई लोग हमारे जान पहचान में यहाँ पे थे, वो लोग मर गए, उनका जांच तक नहीं हुआ, जगह ही नहीं है। तो अगर आपका पांच दिन तक कोरोना के सिम्टम्स हैं, आप दिन काउंट कीजिए, तो छठवां दिन आपको हर हाल में एक से पांच दिन अगर आप काउंट करते हैं, अगर यहाँ भी लक्षण दिख रहा है तो छठवां दिन आपको एस्टेरॉइड हर हाल में लेना है। और भारत में दुनिया का सबसे सस्ता एस्टेरॉइड मिलता है, हमारे यहाँ बीस से तीस रुपए में डेक्सोना इंजेक्शन मिल जाता है, बहुत सस्ते एस्टेरॉइड मिल जाते हैं।
हम्म।
अगर ये एस्टेरॉइड हम लोगों ने ले लिया पांचवा से छठवां दिन एस्टेरॉइड की मात्रा, तो वो कोरोना को बढ़ने से रोक देता है। एस्टेरॉइड जो होता है वो क्या करता है, जैसे डेक्सामेथासोन, जिसे बहुत कॉमनली डेक्सोना के नाम से जानते हैं। गांव-गांव में ये अवेलेबल है, लोगों को टाइफाइड तक में दिया जाता है। ये क्या करता है, गांव में देखिएगा कोई झगड़ालू आदमी होता है, जब लोगों में झगड़ा होता है ना तो वो आके पिन मार देता है, मार मार मार, मैं मार, माँ का दूध पिया है तो मार, बाप का औलाद है तो मार। तो वो क्या करता है ना, जब किसी को आप कह दीजिएगा कि तुम बाप का औलाद है मार, तो उसके अंदर एक अलग एनर्जी आता है कि भाई मारना है और बाप की इज्जत भी बचानी है। बस हमारे शरीर में जो डेक्सामेथासोन है ना, बस वही कर देता है।
हाँ।
वो हमारे इम्यून सिस्टम को बाईपास करके आगे निकल जाता है और इम्यून को कहता है मार इस कोरोना को, मार मार।
हम्म। हाँ।
लेकिन यही दिक्कत हो जाता है कि हम लोगों ने अगर छठवें दिन में एस्टेरॉइड ले लिया, जैसे एस्टेरॉइड जो होता है ना उसके अंदर जो केमिकल होता है डेक्सामेथासोन, और दवा का नाम नॉर्मली हम लोग डेक्सोना जो फेमस है, अगर ये ले लिया ना तो ये, ये छठवां दिन से आठवां दिन में इतना ना आपकी इम्यून सिस्टम को चढ़ा देगा कि वो कोरोना को कचर के रख देगा।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म।
लेकिन बात ये आती है कि अगर आपने आठवां दसवां दिन जब सांस फूलने लगे, ऑक्सीजन लेवल गिर गया, फेफड़े में दर्द होने लगा, तब आप जाइएगा तो फिर वो डेक्सोना डेक्सामेथासोन भी बहुत ज्यादा काम नहीं करेगा।
हम्म।
अभी फिलहाल एक ये दवा है।
नहीं।
दूसरी एक और समस्या देखी गई है इसमें कि ब्लड क्लॉटिंग करता है, और ब्लड क्लॉटिंग में एक बहुत बड़ी खराबी है कि किसी में ये ब्लड क्लॉट कर रहा है और किसी में नहीं कर रहा है।
ठीक है।
तो इसको क्या किया जाता है, तो एक एंटीकोलुगेंट दवा होती है जो ब्लड को जमने से रोकती है। अब ये बहुत समस्या है कि किसी में जम रहा है किसी में नहीं जम रहा है। तो डॉक्टर्स, हमारी बहुत सारे डॉक्टर से बात हुई तो उन लोगों ने कहा कि हम लोग मतलब इसको प्रिकॉशन के रूप में जो ब्लड क्लॉटिंग को रोकती है दवा, उसको हम टेबलेट फॉर्म में दे रहे हैं ताकि वो मतलब एवरेज रहेगा, जिसको जरूरत है जिसको नहीं है, तो एक बीच का एवरेज रहेगा, क्योंकि खून का बहुत ज्यादा पतला होना भी दिक्कत हो जाता है।
हाँ। हम्म।
अगर ब्लड क्लॉट किया तो स्ट्रोक आने की समस्या होती है। जैसे हम लोगों ने अपने बीच में रोहित सरदाना जी को खो दिए, उनका सब कुछ सही था बट स्ट्रोक आया, हार्ट अटैक कर गया। तो यहाँ पर ये दो ही दवा भी काम कर रही है। और दूसरा ऑक्सीजन थेरेपी, आप प्रोन पोजीशन पे लेटिए, उल्टा लेट कर सीने के पास तकिया लगा दीजिए ताकि सीने पे जोर पड़े। यहाँ के जो मसल्स होते हैं ना सीने के, ये रेस्ट पोजीशन पे रहते हैं, तो जब हम इसको पेट दबा के लेटते हैं और यहाँ तकिया लगा देते हैं तो इन पे जोर पड़ता है, तो ये भी ऑक्सीजन बढ़ाते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर आपका ऑक्सीजन लेवल नब्बे है और आप आधा घंटा प्रोन पोजीशन पे लेट गए तो वो पंचानवे खुद ही कर देगा।
हम्म, हम्म।
तो ये तीन ही चीज काम कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
और रही बात, लोग कह रहे हैं कि हम्म
तो हाँ, हाँ। जी, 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 बिल्कुल। हाँ।
जी, तो जो अलग से जो दवाई दे रही है, हम दवा हम डॉक्टर लोगों से भी डिस्कस किए तो उन्होंने कहा कि देखिए सर, हम इसको इसलिए दे रहे हैं कि इस कोरोना के साथ साथ मल्टी ऑर्गन फेल्योर भी हो जा रहा है, निमोनिया भी आ जा रहा है, तो वायरल लोड तो है ही है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना हो जाए इसके लिए अलग से विटामिन सी चला दो, जिंक की गोली चला दो, ये सारी चीजें, भूख की दवा चला दो, तो ये सब चीज अलग से दिया जा रहा है। जबकि दो मेन तीन ही चीज करेगा, एस्टेरॉइड करेगा, एंटीकोलुगन करेगा और आपकी ऑक्सीजन थेरेपी, बस यही अभी फिलहाल में। और एक सबसे जरूरी जो है रेमडेसिविर।
हम्म। हाँ।
रेमडेसिविर आप जान के ताजुब किया, रेमडेसिविर अच्छी दवा है, बट दिसंबर के महीने में रेमडेसिविर का इतना प्रोडक्शन हो गया था कि उन्होंने अपनी प्रोडक्शन को डिस्ट्रॉय किया।
हम्म।
गवर्नमेंट से पूछा तो गवर्नमेंट ने कहा कि तो लेवल ही कम हो गया है।
हम्म।
अब वो वो क्या करेंगे, रेमडेसिविर का नाम कोई नहीं जान रहा था कोरोना से पहले, तो वो उनको पता है कि ये बर्बाद हो जाएगा, तो उन्होंने प्रोडक्शन रोक दिया।
हम्म। हम्म।
जनवरी फरवरी में प्रोडक्शन नहीं किया और अचानक इतना जरूरत पड़ गया जिसका कोई हद नहीं। रेमडेसिविर क्या करता है, जैसे हम लोग माला पहनते हैं ना, माला, तो माला में एक मोती को अगर आप तोड़ दीजिएगा तो पूरी माला टूट जाती है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
बस रेमडेसिविर यही करता है।
बिखर जाती।
कोरोना का जो स्ट्रेन बनता है, जो आरएनए बनता है, उसके बीच में जाके वो चिपक जाता है और वो केवल एक से चिपकता है। जैसे मान के चलिए हम लाइन लगाते हैं हाथ पकड़ के, किसी एक साइड में एक का हाथ पकड़ ले, दूसरी साइड में पकड़े ही नहीं, तो इधर लाइन ही नहीं लगेगी।
हम्म।
बस कोरोना यही, ये रेमडेसिविर यही करता है, एक ओर से लाइन पकड़ लेता है कोरोना का, दूसरे ओर लगने ही नहीं देता है।
हम्म।
इसलिए कोरोना हमारे बॉडी में आने के बाद अपनी संख्या नहीं बढ़ा पाता है, वो हर माला की एक मोती तोड़ देता है जिससे माला टूट जाती है।
हम्म। हम्म।
अब रेमडेसिविर भी नहीं है, हालांकि रेमडेसिविर का बहुत ही जादुई असर नहीं देखा गया।
हम्म।
ये भी टिपिकल होता है कि जब वो पांचवा से छठवां दिन जैस-, जैसे देखा जा रहा है स्टेरॉइड चला रहे हैं, तो उसी समय इसको भी दिया जाना चाहिए।
हम्म। हम्म, हम्म। एक सवाल और भी है, जैसा आपने कहा कि प्रोन पोजीशन में सोने की आदत, लोग क्या कर रहे हैं कि पेट के नीचे तकिया लगा रहे हैं, फोटो तो देख रहे हैं, कोई ना कोई उन्हें दिखा रहा, पेट के नीचे तकिया लगाया, पैर के नीचे लगाया और मुंह पर भी रख लिया।
हाँ।
तो इसका जो रियल पोजीशन है, कई डॉक्टरों की सलाह पर हम लोग ने बार बार बताया, तो वो पोजीशन क्या आप बिल्कुल एक बार ड्रॉ कर सकते हैं, कैसे कैसे और कहाँ कहाँ लगाना है जिससे कि हमारा पेट भी ना दबे?
देखिए सिंपल सी बात है, मेन है कि आपको चेस्ट पर लोड देना है। अब दो ही दो कंडीशन पे चेस्ट पे लोड पड़ती है, अगर आप चेस्ट के नीचे तकिया लगा लिए तो, और या फिर अपने को खुद हल्का सा बेंड कर दिए तब, तो पैर के नीचे तकिया लगाएंगे तो थोड़ा सा पीछे से लोड बढ़ जाता है, और यहाँ चेस्ट के नीचे, ये प्रोन पोजीशन है। हालांकि प्रोन पोजीशन कोई 10 मिनट की थेरेपी नहीं है, इसको हर, इसको कई कई इसके कंडीशंस होते हैं, इसको मतलब आधा से एक घंटा हर दो चार सुबह दोपहर शाम इस तरह से करना चाहिए, जिससे कि ऑक्सीजन लेवल ज्यादा बढ़ते रहे।
देखकर लोग डर जा रहे हैं, तो सिटी वैल्यू हम समझना चाहेंगे कि किन्हीं का अगर 15 आ गया, 20 आ गया, तो उनको लगा कि फलनवा का तो 24 आया था, हमारा तो 15 ही आया, लगता है कि हमें चपेट में ले लेगा।
सीटी वैल्यू ये दिखाता है कि आप जब टेस्ट कराने गए ना तो उस वक्त आपके शरीर में कितना कोरोना था। सीटी वैल्यू अगर कम है मतलब कोरोना ज्यादा है, दोनों में उल्टा संबंध होता है। सीटी अगर ज्यादा, वो कि जैसे भारत में सीटी जो है ना, काउंट जो किया जा रहा है थ्रेशोल्ड, वो 32, किसी किसी लेबोरेटरी में 35 काउंट किया जा रहा है, 35 के बाद आपका काउंट ही नहीं होगा।
हम्म।
तो अगर सीटी वैल्यू कम है यानी पहले ही आपका कोरोना पकड़ में आ गया, इसका मतलब ज्यादा था तभी तो पकड़ में आ गया।
हम्म।
सपोज़ कीजिए ऐसे, और अगर सीटी वैल्यू नहीं मिल रहा है, 20 है, 25 है, 27 है, 28 है, मतलब बहुत मुश्किल से डॉक्टर को मिल रहा है, इसका मतलब अभी आपके में कोरोना कम है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन इसमें कोई खुश होने की बात नहीं है।
हम्म।
जिनका सीटी वैल्यू 25 है, ये बात हकीकत है कि उनमें अभी कोरोना ज्यादा नहीं फैला है, क्योंकि उन्हें 25 साइकिल चलाए हैं तब जाके उन्हें कोरोना मिला है।
हम्म। हम्म।
और जिनका सीटी वैल्यू 10 है, मतलब उनमें कोरोना ज्यादा है, क्योंकि डॉक्टर ने केवल 10 साइकिल ही चलाया है और उसको कोरोना मिल गया है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसमें कोई खुशी की बात नहीं है, कोरोना के लिए तो 3 दिन बहुत है आपको पूरे चेस्ट में फैलने के लिए।
हम्म हम्म। हम्म।
तो और अगर आपकी इम्यून खतरनाक है, आपकी इम्यून मजबूत है, तो आपका सीटी वैल्यू 5 भी है तो भी आपका इम्यून सिस्टम उसे हरा देगा।
बिल्कुल। हम्म।
ये केवल कोरोना की संख्या को बताने की चीज है सीटी वैल्यू। इससे ये डिसाइड नहीं होता है कि आप सीरियस हैं, बचेंगे कि नहीं बचेंगे, इससे कोई मतलब नहीं है।
हम्म। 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 लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई जो ऑक्सीजन लेवल है घर में सबके सिलेंडर, अब तो लोगों ने ऐसा आज हमने रिपोर्ट चलाई है कि बहुत सारे सिलेंडर लोगों ने घर में बंद कर रखे हैं कि यूज होगा तो उसको, अब उन्हें पता नहीं ऑक्सीजन लेवल 90 से नीचे जाएगा तो कितना यूज करेंगे, साठ पर होगा तो कितना यूज करेंगे, कितना ब्लॉकेज खोलेंगे, ये कुछ भी पता नहीं है।
हम्म।
हाँ, इतना जरूर पता है कि मास्क पहनाना और यहाँ से पाइप खोल देनी है।
ये ये उन लोगों को सोचते हैं वो ऑक्सीजन सिलेंडर कितना दिन चलेगा। तो जो अपने ऑक्सीजन सिलेंडर को घर में स्टॉक कर रहे हैं उन लोगों से हम ये कहना चाहते हैं कि बेहतर होगा कि आप चार पांच जो इसके डीलर हैं या फिर जो जो जहां से आप ऑक्सीजन को रिफिल कराते हैं, जहां से लेते हैं, आप चार पांच आदमी से कांटेक्ट में रहिए कि देखिए हमें लक्षण दिख रहा है, हो सकता है जरूरत पड़ेगा, आप इसे अवेलेबल करा करा दीजिएगा। चार पांच के कांटेक्ट में रहेंगे तो कोई ना कोई करा देगा। इस तरह से घर में रखने से क्या होता है कि आपको जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी किसी को नहीं पता है, और उसी ऑक्सीजन की वजह से किसी की जान भी जा सकती है।
हम्म हम्म।
तो ये मिसअंडरस्टैंडिंग है। और वो ऑक्सीजन सिलेंडर कितना दिन चल जाएगा उनका, मतलब ऐसा थोड़ी है कि दो दिन चल, ये मुश्किल से मुश्किल एक दिन चलेगा।
हम्म
और वो भी अचानक आपका ऑक्सीजन लेवल थोड़ी ना जाता है कि एक बार चौरानवे से साठ हो जाएगा, धीरे धीरे लगता है।
हम्म
तो आपका आपका नब्बे है तो प्रोन पोजीशन पर रहिए, और उसी वक्त आप नब्बे से तो पंचानवे आप प्रोन पोजीशन से ही रिकवर कर सकते हैं।
बिल्कुल।
उसके बाद आप कांटेक्ट में रहिए कि ऑक्सीजन लेवल, और अभी फिलहाल हम देख रहे हैं कि अभी ऑक्सीजन की किल्लत धीरे धीरे दूर हो रही है, धीरे धीरे, और आने वाले दस से पंद्रह तारीख में ऑक्सीजन की किल्लत नहीं रहेगी।
हम्म। चलिए, एक बात और भी कि लोगों को ये भी समझना है, जो सवाल आ रहे हैं कि आखिर कब तक 2020 हम देख चुके हैं, 2021 को और हम देख रहे हैं विकराल होते हुए, 22-23 का लोग हिसाब मांग रहे हैं कि क्या होगा, जाएगा कब ये?
ये लोग जो हिसाब मांग रहे हैं, जरा इनसे पूछिए कि आप जब कोरोना को मजाक बना रहे थे तो क्या हुआ। लोग लोग मजाक बना देते थे, मास्क पहनने वाले को लोग कहते थे भाग भाग इसको कोरोना है।
ये तो बात।
अरे बेचारा वो कोरोना से बचने के लिए किया है तो लोग उसी को कोरोना बोल रहे थे, मजाक बना दिए थे। इस तरह से मीम्स बन रहे थे कि कोरोना तब चला गया। इसमें हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी कहा कि कोरोना से हम लोग ने जंग जीत लिया, पता नहीं उनको किसने बोल दिया था कि जंग जीत चुके हम। नहीं तो अभी ये जो कोरोना है ये पीक पकड़ेगा मई पंद्रह से बीस तक, और मई मई के बाद ये डिक्लाइन होना चालू करेगा और ये जाएगा आपका सितंबर मतलब अगस्त तक ये ये सेकेंड वेव शांत होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
दो महीना गैप कीजिएगा बस, नवंबर तक थर्ड वेव आ जाएगा।
हम्म।
लेकिन थर्ड वेव से हमें उतना घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब तक थर्ड वेव आएगा भारत के 10 से 15 परसेंट लोग कोरोना होकर ठीक हो चुके रहेंगे और लगभग 30 परसेंट जनसंख्या, 40 परसेंट जनसंख्या जो है उसे कोरोना हो मतलब वैक्सीन लग चुकी रहेगी।
हम्म।
और जो छोटे बच्चे हैं, जो कुल जनसंख्या में लगभग 15 परसेंट है, उन लोग को कोरोना होगा ही नहीं।
हम्म।
तो केवल ऐसे लोग बचेंगे 25 से 30 परसेंट जिन्हें कोरोना का डर है। तो इन लोग को मास्क वगैरह पहना पहना के रखें।
हम्म।
अभी तो हमारे 80 परसेंट लोगों को डर है, तो थर्ड वेव में केवल 30 परसेंट लोगों को डर लगा, क्योंकि उस समय तक वैक्सीनेशन बहुत हद तक कंप्लीट हो चुका रहेगा।
हम्म हम्म। हम्म। डबल म्यूटेंट पर भी कई सवाल हैं कि ये क्या है, समझ में नहीं आ रहा है, कहीं सुना है, आप ही के मुंह से सुना, कहीं और से सुना, लेकिन इस पर जीरह बहुत हो रही है, चर्चा बहुत हो रही है।
ये डबल म्यूटेंट ही ज्यादा जान ले रहा है, जो चाइना से आया था।
हम्म।
म्यूटेंट का मतलब होता है किसी चीज में बदलाव लाना। हम लोग में भी म्यूटेशन होता है। आप आज से हम लोग करोड़ साल पीछे अगर हम लोग जाएंगे तो हम लोग का कान बड़े बड़े होते थे, हम आदि मानव की तरह ऐसे चलते थे, तो हम लोग म्यूटेट होके ये रूप लिए हैं। म्यूटेशन उसे कहते हैं कि जब किसी एक जीव के बहुत सारे वंशज आएंगे ना, तो लाखों वंशज होने के बाद एक कुछ ना कुछ चेंजिंग आती है।
हम्म हम्म।
अब हम लोग में क्या है कि एक इंसान की औसत जिंदगी जो रहती है सत्तर अस्सी साल रहती है, इसलिए हमारा म्यूटेशन देखने में, हमारी एक करोड़ जनसंख्या में दोबारा देखने में काफी लंबा समय लग जाता है, तो हम लोग में म्यूटेशन कम होता है।
हम्म हम्म। हम्म।
और ये कोरोना एक आदमी के शरीर में दो तीन करोड़ कोरोना घुसा हुआ है, उसको क्या कीजिएगा, उसके लाखों है, तो उसमें म्यूटेशन होने में समस्या ही नहीं है, क्योंकि दस बीस करोड़ जब आपका आता है, इंसान ज्यादा जाता है तो खुद ही म्यूटेशन होता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो क्या है कि पहले से और खतरनाक हो रहा है। जैसे हम लोग आदि मानव से अभी सुधरे और खतरनाक हो गए लोग, अभी और आगे जाके और पता नहीं क्या क्या करेंगे हम लोग।
हम्म।
हम लोग में भी तो म्यूटेशन होता है, तो वो हिसाब तो रहा नहीं कि हम लोग पत्थर से शिकार करते थे, अब तो हम लोग राफेल से शिकार कर रहे हैं।
हाँ। हम्म।
तो वैसे ही कोरोना भी म्यूटेशन हुआ है और एडवांस हो गया है, अब वो और खतरनाक कर रहा है।
हम्म।
जो सात दिन में लंग्स को डैमेज करता था वो तीन दिन में कर रहा है। अभी बंगाल में तो ट्रिपल म्यूटेंट आने वाला है। जो चुनाव में लोग प्रसाद लेके आए हैं घर में, अब उनको समझ में आएगा पर डे पर डे बंगाल में अब पैंतीस से चालीस हजार मरीज मिलेंगे।
हम्म हम्म।
अब उन लोग को भी नहीं समझ में आ रहा था कि रैली में क्या करने जा रहा था। भैया आपको जिसको वोट देना है दो ना यार, घर में बैठे रहो ना। पता नहीं कि लोग भी रैली के लिए मर रहे, जैसे लग रहा था कि भगवान अवतार लिए हैं लोग।
हम्म। हाँ, एक सवाल आ रहा है, कॉलर पूछ रहे हैं कि कोरोना के वैक्सीन का साइड इफेक्ट है क्या? लिए तो जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, कोई साइड इफेक्ट? क्योंकि आधे घंटे तक बिठाकर वही।
हम
हाँ।
हम आज वैक्सीन लिए हुए हैं और हम इंतजार कर रहे हैं हमको कोई बुखार उखार क्यों नहीं आ रहा है, दवा लेके बैठे क्यों आ ही नहीं रहा। और लोगों को बता दें हमने कोविड शील्ड ले रखा है जो सीरम इंस्टीट्यूट ने बनाया कोविड शील्ड, कोई दिक्कत नहीं आता है।
हाँ। हाँ।
अगर आपको बुखार से डर लगता है, मतलब आप अपने आप को सोचिए ना कि आप आप अपनी मानसिकता कक्षा पांच के लड़के की तरह रख लिए जिसको सुई या बुखार से डर लगता है, ये गलत बात है।
हाँ, हाँ।
ऐसी कोई ये एकदम हम खुद वैक्सीन लिए रखे हैं, हमने अपने सारे स्टाफ लोग को दिलाया वैक्सीन, ये जरूरी है, इसमें कुछ नहीं होता है।
हम्म।
हाँ, किसी किसी में क्या होता है कि बॉडी एडजस्ट नहीं करती है तो हल्का सा फीवर आ जाता है, तो दो रुपये का आता है पैरासीटामोल, खा लीजिए, जिंदगी से बढ़ के है, बुखार हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म।
आप अपने घर के चिराग बुझ जाएंगे तो पूछिए उन माँ बाप से जिन्होंने अपने बच्चों को खोया है।
हम्म।
बुढ़ापे में जब वो लाठी लेके चलने की उम्र में कंधे पे बेटा का अर्थी लेके चले तो उन्हें भी याद आता है कि काश वैक्सीन दिला दिए रहते।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। इसलिए दोनों वैक्सीन लेनी जरूरी है। एक सवाल और भी आ रहा है कि आजकल लोग एसी के ज्यादा ये हो रहे हैं, एसी में ज्यादा बैठते हैं, घूमते हैं, तो क्या ये भी एक संक्रमण को लाने जैसा है?
बहुत जरूरी है।
मौसम तो बाहर बदल रहा है लेकिन वो ठंडी हवा के, के आदी हो चुके हैं।
देखिए, एसी तब इफेक्टेड हो जाता है कि जब आपका कोई ऑफिस है और ऑफिस में एसी है, कोई भी अगर संक्रमित आया उसमें और उसने वहां पे वायरस दे दिया, तो अगर एसी नहीं चलेगा तो उसका वायरस ड्रॉपलेट है नीचे जाके बैठ जाएगा। और अगर एसी चलता है ना तो एसी की हवाएं धीमी होती है, वो उसी में मिला देता है पूरा अच्छा से पूरे कमरे में, वो खूब अच्छे से दे देगा।
हम्म।
इसलिए गाड़ियों में भी बैठे तो शीशा थोड़ा सा डाउन कर दे नीचे, भीड़ भाड़ वाला एरिया तो थोड़ा उठा दे, उसके बाद डाउन कर दे।
हम्म।
एसी अभी खतरनाक है, वो वायरस को क्या करता है, मिक्स कर देता है पूरे कमरे में।
हम्म, हम्म। एक, एक सवाल आ रहा है और भी लोग समझना चाहते हैं कि वायरस किस तरीके से इंसान के अंदर प्रवेश करता है और जिसे कहते हैं थक्का बनाना या ये सारी चीजें लोग समझना चाह रहे हैं इसे, और इसे हम भी समझ, समझना चाहेंगे आपके जरिए कि ताकि हम ये कर पाए कि कफ या फिर खांसी को हम कोरोना सीधे मान लें या फिर हम समझने की कोशिश भी करें कि ये असर कैसे करता है।
पहले तो पांच दिन हम आपको पहले बताएं कि जिस दिन से आपको लक्षण दिखा पांच दिन तक तो आपको डेट डेट बाय डेट लिखना है। पहली दिन जिस दिन बुखार आया, खांसी आया, आप बुखार का टेम्परेचर लिखिए, अंठानवे है, मतलब निन्यानवे है कि सौ है उस दिन से। अगले दिन ठीक हो गया कोई दिक्कत नहीं, पांचवें दिन भी ठीक हो गया कोई दिक्कत नहीं।
हम्म।
तो अगर पांचवें दिन कंटिन्यू है तब आप समझिए कि आपको कोरोना के लक्षण आ रहे हैं। अब ये कोरोना काम कैसे करता है, तो देखिए इसमें कोई ज्यादा वो नहीं है, बस कोरोना ज्यादा खतरनाक नहीं है, इसके बाहर का जो स्पाइक प्रोटीन है ना, जो ये बाहर निकले रहते हैं, ये बहुत खतरनाक होते हैं सर।
हम्म।
ये स्पाइक प्रोटीन इसी के सहारे ये अंदर घुस जाता है। ये चाबी है, हमारे पूरे शरीर में इम्यून सिस्टम में ताला लगा हुआ है, कोई अंदर नहीं घुस सकता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अब पता चला कोई आरबीआई की चाबी लेके घूम रहा है मुंबई में हेडक्वार्टर में, खजाना खाली कर देगा। बस यही है, ये, ये कोरोना है जो ये चाबी लेके घुमा है।
हाँ।
और एक तो, तो पहली बात कोरोना की कमी नहीं है, उसके बाद इन ससुरों के पास चाबी की कमी नहीं है, एक चाबी काम नहीं करेगा दूसरा खोलेंगे सब।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो सबसे बड़ा चीज यही है चाबी का।
लेकिन वैक्सीन क्या करता है, देखिए जैसे मान के चलिए किसी के पास चाबी है, अगर हम उस चाबी पे पकड़ के वेल्डिंग मार दे तो उसका डिजाइन बदल जाएगा चाबी का, अब वो ताला में घुसेगा नहीं, उसको गला दे मोड़ दे ऐसे करके, बस वही करता है वैक्सीन।
हम्म।
वैक्सीन क्या करता है, इस पे जाके सट जाता है, इसके चाबी के मुंह बंद कर देता है।
हम्म।
अब ये हमारे शरीर में रहेगा, चिल्लाएगा भैया हमको भी अंदर ले लो। रिसेप्टर, रिसेप्टर होते हैं रिसीव करने वाले, कहते हैं चाबी लगाओ हम तुम्हें रिसीव करके अंदर ले जाएंगे। तो वैक्सीन ये चाबी को बंद कर देता है।
हम्म।
अब कुछ लोग कह रहे हैं कि ये वैक्सीन से नपुंसक हो जाएंगे लोग।
हम्म।
अरे भैया ये चाबी बंद कर रहा है, नपुंसक कहाँ से हो जाएंगे?
हम्म।
ये फेफड़े के लिए बनाया गया है, आपके इस रिप्रोडक्टिव सिस्टम को कहाँ से ये डैमेज करेगा, हमको नहीं समझ में आता। अब ये क्या चीज है ना कि हमारा हमारा शरीर जो है ना वो बाहर की चीजों को आने नहीं देता है बॉडी में। जैसे बाहर का कोई चीज आएगा ना तो शरीर सबसे पहले क्या करता है, बुखार लगा देता है। बुखार एक अलार्म है हमारे शरीर का।
हम्म।
जिस तरह से स्कूल में घंटी बजती है, सारे लोग को पता चल गया कि छुट्टी होने वाला है या लंच हुआ है, या उसी तरह हमारे शरीर में बुखार है। अगर बुखार आ रहा है ना तो समझ जाइए कि कोई ना कोई एंट्री मारा है।
हम्म।
तो जैसे कोरोना एंट्री मारता है ना तो शरीर बुखार लगा देता है।
हम्म।
तो बुखार से घबराना नहीं है, ये बुखार रहना जरूरी है।
हम्म।
अगर बुखार है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हमारे पूरे, पूरी बीएसएफ फौज, हमारी जो आर्मी है ना, पूरी खड़ी है कि कहाँ से घुसा है ये, और वो तो मेन अटैक किया है फेफड़ा पे।
हम्म। हम्म। <laughs>
तो ये बुखार रहना भी जरूरी है, ऐसा नहीं है घबराना नहीं है।
हाँ। हाँ।
लोग कह रहे हैं कि वैक्सीन आने से बुखार होता है, भाई अच्छा है, वो वैक्सीन बहुत बेहतरीन काम कर रही है। मतलब वैक्सीन अंदर आया है, हमारी बॉडी को पता चल गया कि कोई अनजान आदमी आया हमारी बॉडी में, वो बुखार लगा के पूरी बॉडी को उठा रहा है कि देख देख कौन आया है यहाँ पे, और वो जाके सारे ताल, अब वो लेके रेडी रहता है, कहाँ है वैक्सीन, कहाँ है, कब आ रहा है कोरोना, कोरोना।
हम्म। हम्म, हम्म।
जैसे कोरोना आता है सारे का रिसेप्टर उड़ा देता है, चलो अच्छा खोलो यहाँ। और लोग बुखार से ही डर रहे हैं। हाँ दे भाई साहब आप।
हाँ, हाँ।
और ये वैसे कुछ ऐसे, मतलब कुछ ऐसे लोग डर रहे हैं ना जिनका
चलिए, इस, इस स्पाइक के बारे में आपने बिल्कुल खान सर, इस स्पाइक के बारे में आपने जानकारी दी, लेकिन ये 2020 वाले से ज्यादा खतरनाक है लग रहा है, ये ज्यादा चिपकने में माहिर है।
नहीं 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 नहीं, जो डबल म्यूटेंट है ना उसके साथ खराबी क्या है, वो ससुरा दो दो ठो चाबी लेके घूम रहा है, वो दो अलग अलग टाइप की चाबी लेके घूम रहा है।
अच्छा।
जैसे पहले जो कोरोना था उसके कोरोना के अंदर ये उसका आरएनए है, मतलब इसको ये फोटोकॉपी मशीन है अंदर वाला।
हाँ। हम्म।
पहले का जो कोरोना था उसकी चाबी कुछ ऐसी थी, सब में एक ही जैसे चाबी थी, लेकिन अभी का जो कोरोना है उसके पास एक ऐसे है तो एक ऐसे वाली चाबी है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
यही दिक्कत है, या तो इस ताला, इस चाबी से खोल देगा ताला, या तो इससे खोल देगा, इस वजह से ये तेजी से घूम रहा है।
हम्म, हम्म। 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 हाँ।
तो पहले क्या था कि हमारा कुछ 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 लोगों के इम्यून सिस्टम अच्छे थे, उसमें इस ताला से जो सिंगल म्यूटेंट था पहले, इससे चाबी, इस चाबी से खोलता था तो हमारा फेफड़ा एक तमाचा देता था, भाग यहाँ से सोचा तू हमारे फैमिली का नहीं, चल यहाँ से जा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो उसको कहते थे कोरोना वॉरियर हो गया, जीत गया कोरोना से, इसको तो कुछ नहीं हुआ, एसिम्टोमेटिक, तो उसको मार के भगा देता था।
हम्म। हाँ, हाँ। हाँ।
और हमारा फेफड़ा इस तरह की चाबी को तो बहुत बढ़िया से थूरता है, लेकिन ये जो डबल म्यूटेंट है ना, ये दूसरा चाबी लेके आया है, तो हमारा फेफड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, उसको लगता है कि ये अच्छा आदमी है, इसको अंदर ले चलो, तो इसको कहते हैं डबल म्यूटेंट, एक इधर एक इधर।
हम्म, हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अब हमारी जो वैक्सीन बनी है ना, वो तो इस तरह के चाबी को थूरने में कामयाब थी, तो लेकिन देखा यह गया है कि वो वैक्सीन इसको भी अच्छे से मतलब चाबी को तोड़ दे रही है।
हम्म। हम्म।
तो इसी को कहते हैं डबल म्यूटेंट।
हम्म।
अभी जो बंगाल में घूम रहा है वो ट्रिपल म्यूटेंट, उसका कुछ अलग ही शेप है, उसका उसके में वो तीन तीन चाबी लेके घूम रहा है, किससे नहीं खुलेंगे, कहीं ऐसा ना हो कोई मास्टर चाबी लेके घूमने वाला पैदा हो जाए।
हाँ। हाँ, हाँ। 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 <laughs> तबरेज आलम है, सवाल कर रहे हैं, प्लीज 5G testing के बारे में कुछ बताएं।
नहीं, ये 5G वाला तो पता नहीं किसने अफवाह उड़ा। भारत में अफवाह की कमी नहीं रहती है, हम लोग बचपन से सीखे हैं अफवाह वाला की पेंसिल के छिलका को दूध में डालो तो रबड़ बन जाता है, ये जिंदगी का पहला अफवाह था। मेढक मारो तो कान पकता है, है कि नहीं? पतीली में खाना खा जो तो शादी में पानी बरसने लगता है। ये सब अफवाह हम लोग बचपन से सीखते आए हैं, इस वजह से ना हम लोग को कोई कोई अफवाह चिपका देता है, सही हो जाता है।
हाँ, हाँ।
5G technology अभी पूरे इंडिया में ट्रायल पोजीशन पे है, वो भी महाराष्ट्र और कुछ कुछ बड़े मेट्रो सिटी में ट्रायल पोजीशन पे है। जो अमेरिका हो गया, जापान हो गया, ये लोग तो 5G कब से यूज कर रहे हैं, एक साल हो गया, उनको क्यों नहीं हो रहा है?
हम्म, हम्म।
5G technology से रेडिएशन से खतरा होता है, बट ये पक्षियों को, तितलियों को, मधुमक्खियों को होता है। रीजन क्या है कि 5G जो रेडिएशन छोड़ता है ना, वैसे ही रेडिएशन मधुमक्खियां भी छोड़ती हैं अपने घर का पता ढूंढने के लिए।
हम्म, हम्म।
तो मधुमक्खी दिन भर पूरा घूमती रहती है और उसके छत्ते से रेडिएशन आता है, तो इन मधुमक्खियों को पता चलता है कि मेरा घर यही है।
हम्म।
और जब आप 5G tower लगा देते हैं ना, तो वो भी उसी तरह का रेडिएशन छोड़ने लगता है, तो ये कंफ्यूज हो जाती है, मेरा घर तो इधर था, वो दूसरे मोहल्ला चली जाती है, इस वजह से वो भटकने लगती हैं सब, तो उनको खतरा है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
अभी आदमी को कौन समझाए 5G की वजह से कोरोना का कोई लेना देना नहीं है। अब जो लोग ये अफवाह फैलाते हैं ना, पता नहीं कहाँ से आते हैं ये लोग।
हम्म।
अब बिलीव बड़ा जल्दी करते हैं ऐसे चीजों पे।
हम्म।
सरकार चिल्ला रही है, हम लोग चिल्ला रहे हैं कि वैक्सीन लगवाओ, वैक्सीन लगवाओ, इस पे बिलीव नहीं है। और एक दिन किसी ने व्हाट्सएप फेसबुक पे फैला दिया कि 5G से हो रहा है, बिलीव हो गया।
हम्म। हम्म। दो, अ, कहा जा रहा है कि पहले डोज के बाद 25 से 27 दिन के बाद दूसरा डोज लेना जरूरी है। कई लोग ऐसा सवाल करते हैं कि पहला डोज ले लिया तो ये तो काम कर ही रहा होगा, दूसरा तो बूस्टर वे है ना, इस तरह का सवाल भी आ रहा है।
नहीं, बूस्टर थोड़ी होता है ऐसा नहीं, तीसरा बूस्टर लगेगा। अभी गवर्नमेंट आपको बता ही नहीं रही है, बूस्टर तो एक साल बाद लगेगा। फाइजर ने तो बोल दिया कि हमारा एक साल बाद बूस्टर लगेगा।
हम्म।
ये लोग एक से एक दिमाग लगाते हैं। पहली वैक्सीन लगाने के बाद आप हंड्रेड परसेंट सिक्योर नहीं है, कुछ एंटीबॉडी बनती है, वो जो चाबी को तोड़ने वाली जो मशीन होती है ना, तो वो कुछ बनती है, और पहला डोज लगा के आप छोड़ देंगे ना तो वो भूल जाएगी कि हमें कोरोना को मारना भी है।
हम्म।
लेकिन अगर दूसरी बार लगा दिए ना तो हमेशा के लिए एक मेमोरी सेल डेवलप कर देता है कि अब वो जिंदगी भर याद रखेगा कि ऐसी चाबी जहां मिल जाए उसको तोड़ देना, ये आदमी ठीक नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो पहला डोज लगाने के बाद भी आपके अंदर इम्यूनिटी आती है, बहुत चांसेज है कि आप वेंटिलेटर पे नहीं जाएंगे, मरने की संभावना ना बराबर हो जाती है।
हम्म। हम्म।
और डबल, डबल डोज लेने के बाद बहुत हद तक आदमी सिक्योर हो जाता है।
हम्म।
और रही बात 28 दिन पर लगाना है, तो स्पुतनिक जिसको लगेगा उसे 21 दिन पर लगाना है।
हम्म।
स्पुतनिक वैक्सीन के साथ खराबी क्या है, उसका पहला डोज अलग वायरस का है और सेकंड डोज अलग है, मतलब वो दोनों अलग अलग है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जबकि कोविशील्ड और कोवैक्सीन एक ही वैक्सीन है, बस दो बार लगाना है।
हम्म।
अब यहाँ ध्यान रखना है कि अगर जिसको इंडिया की बनी वैक्सीन कोवैक्सीन लगी है, मतलब जो कोवैक्सीन लग रही है, उसको 28 दिन पर लगाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन कोविशील्ड को 28 दिन पर लगाने का मतलब है आप उस वैक्सीन में उतना पावर नहीं रह जाएगा।
हम्म, हम्म।
बहुत से लोग कह रहे हैं कि डॉक्टरों ने भी तो वैक्सीन लगाया था, इन्हें क्यों कोरोना हो गया? डॉक्टरों के साथ भी यही गलती हुई थी।
हम्म।
भारत सरकार शुरू में एडवाइजरी जारी की थी कि हमें वैक्सीन 28 दिन पर लगानी है। 28 दिन पे वैक्सीन केवल चौवन परसेंट कारगर होती है, लेकिन अगर हम उसे 42 दिन पे लगाएँगे तो वो पैंसठ परसेंट कारगर हो जाएगी, और अगर हम उसे छप्पन दिन पर लगाएँगे तो 80 परसेंट कारगर हो जाएगी। तो अगर हमारे डॉक्टरों को वैक्सीन 42 से छप्पन दिन के पे लगी रहती तो तो अब उन्हें कोरोना नहीं होता। और जो लोग कह रहे हैं कि डॉक्टरों को कैसा हो गया, कैसे कोरोना हो गया, उन लोगों से ये सवाल पूछिए कि डॉक्टर 24 घंटा कोरोना मरीज के बीच में घूम रहे हैं, 24 घंटा दाहिने बाएँ ऊपर नीचे दिन रात उनके पास, बेचारों के पास दिन भर कोरोना वायरस है उनके पास।
बिल्कुल। हम्म। ये बात तो सही। बिल्कुल सही।
कभी बेचारो वो भी तो इंसान होते हैं, देखते हैं यहाँ नाक कट जाता है बेचारों का मास्क पहने पहने, पीपीई किट पे। आप बिलीव नहीं कीजिएगा, डॉक्टर लोग अब पैंट के अंदर ना पैम्पर्स और हगीज पहन रहे हैं, डायपर पहन रहे हैं, उनको पेशाब करने का टाइम नहीं है। पीपीई किट खोलेंगे तो फिर दोबारा पहनना पड़ता है, फिर वो मतलब किसी काम का नहीं रह जाता। वो डॉक्टर बेचारे पैम्पर्स पहन रहे हैं, पेशाब करने के लिए उनके पास टाइम नहीं मिल रहा है, और उन डॉक्टरों पे कोई सवाल, वो बेचारे किस तरह से बच रहे हैं, ये वैक्सीन का नतीजा है। वरना अभी तक कितने डॉक्टरों का क्या हाल हो गया रहता, भगवान न करे उन्हें कुछ हो, उनके बदौलत हम लोग बैठे हैं।
हम्म। बिल्कुल, सारी दुविधाओं को आप दूर कर रहे हैं और लोगों की एक से एक सवाल भी आ रहे हैं, हालाँकि उन सवालों को छलनी में छान कर हम आप तक पहुँचा रहे हैं। लोगों का एक सवाल और भी है, सवाल ये है कि जिन्हें कोरोना ने 2020 में अ, अपनी पहुँच के अंदर किया, फिर वो नेगेटिव आए, उसके बाद अब वो इंतजार कर रहे हैं कि क्या हम घर में ही रहें या थोड़ा आजादी हमें मिल सकती है, थोड़ी छूट मिल सकती है, जिन्होंने अभी वैक्सीन नहीं लिया या फिर जिन्हें इस बार नहीं कुछ हुआ है।
हाँ सही बात है, अगर हम किसी आदमी को एक बार पटक देंगे अखाड़े में ना तो दोबारा भी पटक देंगे उसको, ये तो बात हकीकत है। उन्हें दोबारा हो भी जाएगा तो ठीक भी हो जाएँगे, लेकिन उन्हें यह सोचना चाहिए कि उनके बॉडी के अंदर इम्यूनिटी हो गई, अगर वो बाहर छुट्टा सांड की तरह घूमेंगे तो उनके शरीर में कोरोना आएगा, वो ठीक हो जाएगा, लेकिन वो तो कोरोना कैरियर हो गए ना, वो जाके अपने परिवार वालों को देंगे। तो अगर आपको 2020 में कोरोना हुआ था, आप ठीक हो गए थे तो मुबारक है, आप दोबारा भी ठीक हो जाएँगे। लेकिन आप छुट्टा सांड की तरह घूमिएगा तो आपके माँ बाप की जान खतरे में। अगर आप अपनी फैमिली की जान खतरे में डालना चाहते हैं तो बेशक घूमिए, आपको कोई नहीं रोक सकता है।
हम्म। हम्म। छोटे मिश्रा जी का सवाल है कि छोटे बच्चों को कोरोना क्यों नहीं होगा, इस सवाल का कोई जवाब?
छोटे बच्चों में ना कोई भी चीज डेवलप हो रही होती है, और जैसे कोई घर बन रहा है, मान के चलिए किसी का घर बन रहा है, उसमें एक दीवार गिरा दीजिएगा तो क्या दिक्कत है, फिर से जोड़ देगा, क्योंकि उसका तो बन रहा है ना घर। अब किसी का घर 10 साल पहले बन चुका है और उसका जाके एक दीवार तोड़ दीजिएगा तो उसको क्षतिग्रस्त कहेंगे। अब कोई बिल्डिंग बन रही है उसमें से एक ईंटा घसका दीजिए, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो छोटे बच्चों का शरीर अभी बन रहा होता है, उनके अंदर एंटीबॉडी ये सारी चीज बन रही होती है, उसमें कोरोना आता है तो पूछते हैं सर कि अनजान आदमी है, तो बॉडी बता देता है हाँ इसके पहले तो इसको नहीं देखे थे, बचपन से इस शरीर को देख रहे हैं, नहीं देखे इसको, तो उसका शरीर मार के उसको खत्म कर देता है, क्योंकि उसकी अंदर सारी चीजें बन रही होती है।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
और हम लोग का शरीर बन चुका है, अब कोई भी चीज बन नहीं रही है, अब हम लोग के यहाँ होगा तो ज्यादा इफेक्ट करता है।
हम्म। हम्म।
सुमित झा पूछते हैं कि बिल्कुल, हाँ, हाँ।
कोरोना बच्चों को भी होता है, देखिए हम ये नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनमें केवल नॉर्मल बुखार की तरह हो जाता है, उनकी जान नहीं जाती है।
सुमित झा कहते हैं कि घरेलू नुस्खे बहुत हो गए, बहुत सारे हकीम बन गए, इम्यूनिटी के नाम पर मार्केट बन गया, क्या ये सब कारगर है?
ये कोरोना के सिम्टम्स के लिए बहुत अच्छे कारगर है। दो तरह का इलाज होता है, एक डिजीज का इलाज, एक होता है सिम्टोमेटिक इलाज। मतलब मान के चलिए हमारे पैर में, मेरा पैर टूट गया, तो मेरा इलाज ये है कि हम उसका इलाज कराएं, फ्रैक्चर उसके प्लास्टर कराएं, लेकिन उसका एक सिम्टोमेटिक इलाज है कि मेरा पैर टूटेगा तो हमें बुखार भी आएगा, हमें दर्द भी होगा, लेकिन अगर हम बुखार की दवा खा ले, दर्द की दवा खा ले, तो ये हमें टेम्पोररी रिलीफ देंगे, उस पैर टूटे का इलाज नहीं कर पाएंगे।
हम्म, हम्म।
तो जो घरेलू नुस्खे हैं वो सिम्टम्स, जो कोरोना के वजह से जो सिम्टम्स आ रहे हैं उसको ठीक कर देते हैं।
हम्म।
तो इससे एक फायदा ये होता है कि हमारी बॉडी, अगर हम घरेलू नुस्खा अपनाते हैं तो हमारी बॉडी फुल फोकस करती है कोरोना को मारने में, और जो हम काढ़ा पीते हैं, विटामिन सी पीते हैं, नारियल पानी पीते हैं, ये हमारे सिम्टम्स को मार देता है।
हम्म। हम्म।
तो दो काम बढ़ जाते हैं।
हम्म, हम्म।
और अगर हम काढ़ा भी नहीं पिए, विटामिन सी भी नहीं पिए, ये भी नहीं किए, तो हमारी बॉडी को उस कोरोना को भी मारना है, उससे जो सिम्टम्स आ रहे हैं, बदन दर्द, सर दर्द, बुखार, खांसी, सर्दी, सबको एक साथ लड़ना है।
हम्म।
तो एक तो, तो लोग कहाँ कहाँ एक एक मुर्गी को कितने जगह हलाल कीजिएगा, इसलिए घरेलू नुस्खा भी जरूरी है।
हम्म। हम्म। हाँ, एक सवाल है कि क्या संक्रमित होने के चौदहवें दिन के बाद कोई दिक्कत नहीं, हम किसी को फैला नहीं सकते? ये शंका है इनके दिमाग में।
नहीं नहीं, अभी भी आपके शरीर में वायरस है, वो हार चुका है, लेकिन वो एक तो सनी देओल ने क्या बोला था, इन हाथों ने केवल हथियार छोड़े हैं, चलाना नहीं भूला है। <laughs> दूसरे में जाएगा तो चला देगा वो। तो फिलहाल अभी अगर आपको कोरोना हो गया है तो चौदह दिन और क्वारंटीन रहिए ताकि वो पूरी तरह से मर जाए, ना कि दूसरे को फैला देंगे।
में जो देसी स्वदेशी सी चीजें जोड़ी गई हैं, ये लोगों को ज्यादा थोड़ी कंफ्यूज कर रही हैं। वो कह रहे हैं कि कोविशील्ड से कुछ खास है क्या, क्यों?
कोविशील्ड में क्या कुछ, देखिए कोविशील्ड का प्रोडक्शन ज्यादा है। कोविशील्ड में एक पॉजिटिव यही है कि इसका प्रोडक्शन रेट बहुत ज्यादा है इसकी, क्योंकि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया बना रही है, ये बहुत तेज बना रही है।
हम्म, हम्म।
गवर्नमेंट ने तो सबसे पहला गलती किया कि मार्च में उनको ऑर्डर ही कम दिया था सीरम इंस्टीट्यूट को। अभी सीरम इंस्टीट्यूट की वर्तमान क्षमता जो है वो सात करोड़ डोज पर डे है।
हम्म।
तो सीरम इंस्टीट्यूट की जो कोविशील्ड है ये ज्यादा बन सकती है, इसलिए लोग इसके पीछे पड़े हुए हैं। और जो हमारी को, कोवैक्सीन है इंडिया की बनी है, तो गवर्नमेंट ने इसे बहुत सारे कंपनियों को दिया नहीं था, हैदराबाद की कंपनी है वही बना रही है, जैसे अभी स्पुतनिक आई है तो इसको छह कंपनियों को दिया गया, डॉक्टर रेड्डी और अलग अलग कंपनियों को दिया गया ताकि प्रोडक्शन तेज किया जा सके।
हम्म।
तो बस यही है कि कोविशील्ड का सप्लाई, देखिए कोविशील्ड से भी किसी को घबराने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले तो आपको ऑप्शन ही नहीं मिलेगा, प्राइवेट में कोविशील्ड मिल रहा है, वहां जाके ले सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं।
हम्म।
बस कोविशील्ड के लिए यह है कि आप कोशिश कीजिए कि 50 से छप्पन दिन के अंदर लें, आपकी इम्यूनिटी ज्यादा बढ़ जाएगी, फिर सारे के बराबर हो जाएगा वो।
कोरोना के बारे में भी एक सवाल आ रहा है, कितना कारगर है?
हम्म।
जी सर।
कोरोनिल के बारे में एक सवाल है, कोरोनिल के बारे में।
<laughs> कोरोनिल, कोरोनिल एक साल पुरानी चीज है, उसको छोड़ दीजिए कोरोनिल को। हालांकि जो ससारी था और वो बाबा रामदेव
अच्छा ठीक है, इसको जरा, इसको खान सर, खान सर जरा इसको मोड़ते हैं।
जी।
आयुर्वेद, आयुर्वेद कितना कारगर है, क्योंकि आयुर्वेद भी ये कह रहा है कि हमारे पास भी कई ऐसी दवाएं हैं जो कारगर हैं, होम्योपैथ भी ये कह रहा है कि उससे तो कई लोगों को हमने ठीक कर रखा है, ये उनका कहना है।
हम्म। देखिए आयुर्वेद जो है ना वो सिम्टोमेटिक इलाज के लिए बहुत बेस्ट है। हम बताएं ना आपको, कोरोना के बदले जो सिम्टम्स है जैसे खांसी है, इसके लिए आयुर्वेद में एक से एक दवाइयां हैं, तुरंत खांसी दो दिन में सही कर देती है। बुखार है, सर दर्द है, मतलब भूख नहीं लग रहा है, तो ये सब सिम्टोमेटिक इलाज के लिए आयुर्वेदिक बेस्ट है, बट अभी मेन कोरोना वायरस के लिए उतना कारगर नहीं साबित हो पाया।
एक बात और भी, पढ़ाई कैसे होगी जो अभी आसार चल रहे हैं, दो चीज तरह की परिवार की चिंता, एक तो कि कैसे हम जिंदा रहें, दूसरा ये कि बच्चे जो घर में उधम मचा रहे हैं, अब तो खान सर का तो वीडियो देख रहे हैं, लेकिन वो पढ़ाई थोड़ी लेवल की हो रही है। अब बच्चे पहचानते जरूर हैं आपको, लेकिन समझने के लिए थोड़ी थोड़ा उन्हें बढ़ना पड़ेगा, कॉम्प्लान बॉर्नवीटा पीना पड़ेगा।
देखिए जो स्कूल वाले हैं जो फीस ले रहे हैं, स्कूल पढ़ाई का तो कई लेवल होता है। एक स्कूल की पढ़ाई होती है, एक मैट्रिक से इंटर की पढ़ाई, ग्रेजुएशन वाली एकेडमिक पढ़ाई होती है, एक कंपटीशन, सबका अलग अलग। तो जो स्कूल वाले पढ़ा रहे हैं वो लोग व्हाट्सएप ग्रुप पे थोड़ा थोड़ा नोट्स वगैरह कुछ दे दे रहे हैं, वो संतोषजनक नहीं है। उनके लिए कहेंगे थोड़ा सा और लेवल सुधारिए आप स्कूल वाले, क्योंकि आप तो फीस में कोई कटौती तो कर नहीं रहे हैं, फीस पूरा ले रहे हैं। और कई जगह स्कूल में ये भी समस्या आएगी कि स्टूडेंट से फीस पूरा लिए हैं और जो इन, जो टीचर्स को उन्होंने छुट्टी दे रखा है उन्हें सैलरी नहीं दे रहे हैं, तो ये गलत है। अगर आप टीचर को आधा दे रहे हैं तो स्टूडेंट से भी आधा लीजिए। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या है ना कि इस, इस पे एकदम चुप्पी साट ली, हमारे चिल्लाने और आपके कहने से कुछ नहीं फर्क पड़ता। और जो एकेडमिक पढ़ाई करते हैं जैसे मैट्रिक, इंटर, बीएससी, तो इनके लिए यूट्यूब भी बहुत अच्छा रास्ता है, इनके पास बहुत सारी चीजें अवेलेबल हैं। और रही बात जो कंपटीशन का है, जैसे हम लोग का अपना एप्लीकेशन है उस पर पढ़ाते हैं, हम आपको बताते हैं कि पिछले हम बहुत दिन से पंद्रह बीस दिन से ज्यादा से हम अपने एप्लीकेशन पे एक भी क्लास नहीं ले रहे हैं। आप जान के तजुब कीजिएगा कि हमको मतलब पढ़ाने में अजीब फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है जब हमको हेजिटेशन हो रहा है, क्योंकि जो हम लोगों ने कमेंट सेक्शन दे रखा था, लड़का जहां से सवाल पूछता था, आज लड़का वहां क्या कहता है, सर मेरी मम्मी वेंटिलेटर पर है, प्लीज सर हाथ जोड़ रहे हैं, ऑक्सीजन इंतजाम कीजिए सर, प्लीज सर रेमडेसिविर दिला दीजिए। हमको सर पता नहीं क्यों क्लास खोलते वक्त हमको अजीब एक अंतरात्मा नहीं कहती कि हम कैसे पढ़ा सकते हैं कि लड़का सामने कमेंट कर रहा है कि सर मेरी मम्मी मर रही है, मेरा भाई मर रहा है, प्लीज सर बचा लीजिए, हाथ जोड़ता है। मतलब हम क्लास नहीं ले पा रहे हैं, लड़कों को लग रहा है कि सर क्लास नहीं ले रहे हैं। अरे हमारे में इतनी हिम्मत नहीं है जो सामने कोई मर रहा होगा हम इधर से मतलब पढ़ाएं, तो बहुत दर्दनाक स्थिति हम कैसे बताएं। जैसे आप लोग को लग रहा है ना कि ऑनलाइन में जब ऑनलाइन क्लास लेते हैं लोग तो बंद करना पड़ जाता है क्लास, आप पढ़ा पाएंगे कभी? आपके सामने कोई कर रहा है कि सर मम्मी मर रही है मेरी, बहुत मुश्किल हो जाता है सर इसमें।
तो इस सिचुएशन इस सिचुएशन में सिर्फ लॉकडाउन ही एक कारगर उपाय है। सरकार तो लेट कर गई, चलिए, लेकिन सरकार जिस निष्कर्ष पर भी पहुंचने वाली है, जिस लॉकडाउन को लेकर बात कर रही है, हम चेन तोड़ पाएंगे?
बिल्कुल तोड़ पाएंगे। अभी लगा दे 20 मई तक चेन आराम से तोड़ देंगे हम लोग यहाँ पर। और अगर ये 20 मई का हम लोग जो हम बार बार हम पिछले 10 दिन से हम ये 20 मई 20 मई बोल रहे हैं ना, 15 से 20 मई, अगर इसमें नहीं सुधरे लोग ना तो फिर ये हम लोग को पूरा 2021 बर्बाद कर देगा, हम लोग का लिए बहुत चौपट करेगा। क्योंकि अभी अगर हम लोग रोक देंगे ना तो 20 मई के बाद हमारे पास हॉस्पिटल्स अवेलेबल हो जाएंगे, ऑक्सीजन अवेलेबल हो जाएंगे, दवाइयां अवेलेबल हो जाएंगी। लेकिन उस समय क्या होगा कि मान के चलिए हमने दवाइयां वगैरह तो बढ़ा दिया, पता चला मरीज भी आपने बढ़ा दिया, तो फिर फर्क क्या पड़ा उसका? प्रोडक्शन बढ़ा तो फिर डिमांड भी बढ़ गई। तो हमको इधर कम से कम रहना है। लोगों को कहते हैं यार सरकार नहीं कर रही है, खुद से मान के चलिए लॉकडाउन हो रहा है, यही मौका है माँ बाप का सेवा कीजिए। बहुत मतलब भौतिकवादी दुनिया हो गई है, इस दुनिया में क्या कीजिएगा आप? कमाने जब निकलिएगा तो पत्नी पूछेगी कि कितना कमाए हो, बाप पूछेंगे कि कितना बचाए हैं, भाई पूछेगा मेरे लिए क्या लाए हैं। एक माँ ही है जो पूछी है पूछेगी कि आज कुछ खाए कि नहीं खाए। तो अब इस लॉकडाउन में उस माँ की जितनी सेवा कर लीजिए, शायद उससे अभी दुआएं काम करेगी। उस सेवा अगर अगर आपके पास माँ की दुआएं है ना, फिर ये कोरोना वोरोना भी कुछ खास काम नहीं करेगा। तो भाई सब लोग से कहते हैं घर में माँ बाप की सेवा कीजिए, बच के रहिए। इस समय घर के अंदर रहना भी एक देश सेवा है।
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने समय निकाला खान सर। 40-41 मिनट तक लगातार आपको सुनते रहे, यूट्यूब पर बहुत सुना, सभी ने सुना, पूरे देश और पूरी दुनिया ने आपको देखा।
धन्यवाद, धन्यवाद,
और आप जो कर रहे हैं, सबसे पहले तो हमारे लिए गर्व की बात है कि आप बिहार से ताल्लुक रखते हैं और सरल भाषा, और सबसे बड़ी बात कि बिहार से जो लोग बाहर जाते हैं वो अपनी बोली को बोलने में कतराते हैं। ये उदाहरण जो आप दे रहे हैं वो हमें इसलिए पता है कि दलान के मुहाने पर हम भी कभी बैठे हैं बुजुर्गों के साथ, लेकिन ये सीखना जरूरी है, ये अंदाज सीखना जरूरी है कि पेंसिल को कट पेंसिल क्यों कहते थे और उसे छील कर दो मुहाने पर क्यों तीखा कर देते, ये आपने समझाया पूरे देश को। बहुत बहुत शुक्रिया खान सर, बहुत बहुत शुक्रिया कि इस पेंडेमिक सिचुएशन में आप समय निकाले और जितने लोग हमें देख पा रहे हैं उनके सवाल डॉक्टरों वाले जरूर थे, लेकिन मोटी बातें जो आपने समझाई हैं उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया खान सर, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।